तो डियर स्टूडेंट, आज की यह वीडियो उन्हीं सभी स्टूडेंट के लिए है जो परीक्षा में वाकई में पास होना चाह रहे हैं। हाँ, आपने सही सुना, जो हमारे बीए, बीएससी, बीकॉम के सेकेंड सेमेस्टर के स्टूडेंट हैं, जिनका सब्जेक्ट Sociology यानी कि samaj shastra है और BA 2nd semester के जिनकी परीक्षा कल परसों फिर आने वाले दिनों में लगी है और परीक्षाएँ लिखित होने वाली है, उनके लिए ये वीडियो बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि इस वीडियो में वो सारे क्वेश्चन मैंने इंक्लूड किए हैं जो पिछले वर्षों में बार-बार पूछे जा रहे हैं और साथ-साथ में इस बार 2024 में भी पूछे गए हैं और आने वाले दिनों में जो परीक्षा में आप सभी के आने वाले हैं उनकी भी उम्मीद है कि इसी वीडियो से आपकी परीक्षा में प्रश्न आएंगे। तो वीडियो को कंप्लीट देखेंगे। इसमें पहले तो मैं आपको एक मॉडल पेपर, क्वेश्चन पेपर प्रस्तुत करूंगा इसी वर्ष का, जिससे आपको पता चलेगा कि 2024 में Sociology का पेपर कैसा आ रहा है, उसमें क्वेश्चन किस प्रकार के आ रहे हैं। देन उसके बाद हमने इन सभी प्रश्नों के उत्तर तैयार कर लिए हैं और भी बहुत सारे महत्वपूर्ण प्रश्न हैं जो आपकी परीक्षा में आने वाले हैं, उनके प्रश्न भी हैं और साथ साथ में उसका उत्तर भी है, बाकायदा मैंने आपको तैयार कर लिया है। तो इसलिए मैं बोल रहा हूँ कि वीडियो को कंप्लीट देखेंगे और इस वीडियो को देखने के बाद आपको इधर उधर जाने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी, बस ये वीडियो देख लीजिए, आपकी तैयारी हो गई। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। प्रूफ के तौर पे देख लीजिए, यहाँ पर लिखा 2024 का पेपर है, सब्जेक्ट आपका Sociology, सेमेस्टर आपका सेकेंड यानी द्वितीय सेमेस्टर है, प्रश्न पत्र यानी क्वेश्चन पेपर का नाम है society in India structure organisation and change. दो घंटे का समय मिलता ही आप सभी को मालूम ही है, पचहत्तर नंबर का पूर्णांक होता है, ये भी आप सभी को मालूम ही है, ठीक है। सबसे पहले आपको अतिरिक्त उत्तरीय क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। सबसे पहले जब आप जाएंगे, ठीक है, यानी खंड आ में, तो इसमें कुछ दिशा निर्देश दी जाती हैं कि भैया कितने क्वेश्चन का आंसर करना है, कितने शब्दों में उसका उत्तर लिखना है, ठीक है, कितने क्वेश्चन करना है, कितने शब्दों में उत्तर लिखना, प्लस कितने नंबर मिलेंगे, ये आपको जरूर पढ़ लेना है, क्योंकि यही होती है ब्रिलियंट और स्मार्ट स्टूडेंट की पहचान, क्योंकि वो जिस हिसाब से प्रश्न पूछ रहा है वो उसी हिसाब से उत्तर देंगे, ठीक है। ये आपको पढ़ लेना है, देन क्वेश्चन की ओर बढ़ना है। तो पहला प्रश्न है, पूछा गया था कि कस्बा क्या है। कस्बा एक बहुत ही पॉपुलर और बहुत ही हाई लेवल का क्वेश्चन है, जैसे कि कस्बा क्या है, यहीं पर एक और क्वेश्चन मैं ऐड कर दे रहा हूँ, नगर यानी कि सिटी क्या है, एक और क्वेश्चन ऐड कर दे रहा हूँ, गांव यानी कि विलेज क्या है। तो ये एक विलेज और टाउन और ये सिटी, ये तीन कॉमन क्वेश्चन हैं जिनके बारे में आपको ऐसा ही याद होगा। आप लोग इसके प्रश्न का उत्तर मतलब उत्तर पढ़ने की आवश्यकता नहीं, आप बना के भी लिख देंगे तब भी आपको पूरे नंबर मिल जाएंगे, ठीक है। लेकिन ये तीनों के तीनों महत्वपूर्ण प्रश्न हैं, इन पे आपको जरूर ध्यान रखना है, ये सोच लीजिए कि ये आएंगे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि आत्म सतीकरण क्या है। ये क्वेश्चन आता है लेकिन बहुत कम देखने को मिला है। तो अगर आपकी परीक्षा को दो, दो चार छः दिन है, अगर टाइम है तो पढ़ें, अदरवाइज इसको इग्नोर भी कर सकते हैं, ठीक है। हमारा प्रयास यही है कि हम आपको सटीक क्वेश्चन बताएं जो आने की उम्मीद हो एकदम से, फालतू को क्वेश्चन ना बताएं क्योंकि टाइम है नहीं, तो इसलिए वही सारे क्वेश्चन बता रहे हैं आप सभी को। अगला क्वेश्चन है कि हिंदू विवाह के प्रकार बताइए। तो यहाँ पर हिंदू विवाह से जुड़े कई का सारे क्वेश्चन मैं इंक्लूड करना चाह रहा हूँ। पहला तो क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि हिंदू विवाह के प्रकार बताइए। दूसरा क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि विवाह क्या है, ठीक है। पहला क्वेश्चन तो प्रकार आ जाएगा कि हिंदू विवाह के प्रकार बताइए, और दूसरा विवाह की परिभाषा दीजिए, विवाह किसे कहते हैं, और प्लस एक और क्वेश्चन हो सकता है कि हिंदू विवाह के बारे में बताइए, ठीक है। तो इन तीन प्रकार के क्वेश्चन, विवाह किसे कहते हैं, हिंदू विवाह किसे कहते हैं और हिंदू विवाह के प्रकार, ये पूछे जा सकते हैं, क्वेश्चन कॉमन है, तो महत्वपूर्ण प्रश्न है। अभी हम आपको ये सारे के सारे इसमें से कौन-कौन से क्वेश्चन आ सकते हैं ये हम आपको भी टिक करा रहे हैं कि यही आपको सिलेक्ट कर लेना है, ये तैयार करना है, नोट कर लीजिए इनको, ठीक है। उसके बाद इन सभी का उत्तर मैंने बाकायदा तैयार किया, वो भी आपको मिल जाएगा। लेकिन भाई क्वेश्चन तो भाई कम से कम दो तीन चार पाँच सौ क्वेश्चन है सोशोलॉजी में सेकेंड सेमेस्टर में, आप कौन कौन से तैयार करके जाएंगे बताइए यार, ठीक है। सब तो तैयार नहीं कर पाएंगे, लेकिन हम आपको क्या कर रहे हैं, वो सारे क्वेश्चन बता रहे हैं जिनके आने की संभावना है। तो नोट कर लीजिए इन क्वेश्चनों का उत्तर भी आपको कहीं अन्य जरूरत, अन्य जगह जाने की जरूरत नहीं है, यहीं पर मिलेगा सब, अभी दे रहे हैं आपको। अगला क्वेश्चन की सांप्रदायिकता। सांप्रदायिकता बहुत ही पॉपुलर और बहुत ही टॉप लेवल का टॉपिक है। आज तक मेरी जानकारी के अनुसार पिछले छः से सात सालों का एक्सपीरियंस है, उसमें मैंने सभी मॉडल पेपर को एनालिसिस किया है, लगभग लगभग सभी यूनिवर्सिटी का, तो सब में क्वेश्चन देखने को मिला है। तो कॉमन सी बात है कि आपकी परीक्षा में आएगा, हंड्रेड परसेंट नोट कर लीजिए। उसके बाद अगला प्रश्न है कि संयुक्त प्रकार की विशेषताएं बताइए। यहाँ पर क्वेश्चन थोड़ा हिंदी में गलत लिखा गया है, जिस भी यूनिवर्सिटी का क्वेश्चन पेपर उसमें भी गलत लिखा है। यहाँ पर क्वेश्चन होना चाहिए था संयुक्त प्रकार की विशेषताएं बताइए, जबकि इंग्लिश में यहाँ पर लिखा है, लिखा है कि characteristics of joint family. Joint family का मतलब यही हुआ संयुक्त परिवार, जहाँ पर तीन सॉरी हाँ तीन पीढ़ियों के लोग एक ही साथ रहते हों, यानी कि आप, आप रहते हों, आपके पिताजी रहते हों, प्लस आपके दादा चाचा और बाबा जी भी आपके साथ रहते हों, तो उसको हम ज्वाइंट फैमिली बोलेंगे, ठीक है। तो इस बात को ध्यान रखेंगे, ज्वाइंट फैमिली किसे कहते हैं, ठीक है, यानी कि परिवार किसे कहते हैं ये ध्यान रखना है, और प्लस ज्वाइंट फैमिली यानी कि संयुक्त परिवार किसे कहते हैं, प्लस संयुक्त परिवार की विशेषता। ये कॉमन क्वेश्चन है, इन पे आपको जरूर फोकस करना है। तो मैंने उत्तर बता ही दिया, जहाँ पर तीन या तीन से अधिक पीढ़ी के लोग एक साथ रहते हों, उनका जो भोजन हो एक ही रसोई में बनता हो, पूजा पाठ का एक ही कक्ष हो, ठीक है, एक ही कमरा हो, ठीक है, और प्लस उसमें एक मुखिया हो, ठीक है, जितनी कमाई हो सो सब लोग उनको दें, ठीक है। तो इस प्रकार के हम आ, प्रक्रिया वाले जितने भी फैमिली होती हैं उनको हम जॉइंट फैमिली बोलते हैं। तो यहाँ पर पांच क्वेश्चन पूछे गए हैं अतिलघु उत्तर में। हालांकि आपकी जो परीक्षा होगी उसमें हो सकता है दस क्वेश्चन आए, क्योंकि जैसे कि rmlau है, ठीक है, और पूर्वांचल यूनिवर्सिटी है और सिद्धार्थ यूनिवर्सिटी, इनमें ज़्यादातर क्वेश्चन दस पूछे जाते हैं अतिलघु उत्तर में, ठीक है। तो आपकी भी परीक्षा जो लगी उसमें दस आएंगे, लेकिन उस पर मत ध्यान दीजिए, आप क्वेश्चन पे ध्यान दीजिए, तो दस आएंगे अतिलघु उत्तर में, ठीक है। अब आ गए हम खंडवा की ओर। खंडवा में आपको लघु उत्तरीय क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। अब लघु उत्तरीय क्वेश्चन में भी पूरी दिशा निर्देश भैया दी गई है कि भैया कितने क्वेश्चन आपको करना है और कितने शब्दों में उसका आंसर लिखना है, कितने नंबर लिख मिलेंगे आपको एक प्रश्न का उत्तर देने पर, ये पूरी जानकारी लिखी आपको पढ़ लेना है। तो पहला प्रश्न है कि नगरों का वर्गीकरण कीजिए। तो नगर से जुड़ा एक क्वेश्चन आएगा, दो आने की बहुत कम उम्मीद है, तो इस क्वेश्चन को इग्नोर कर दीजिएगा। नगर के बारे में याद रखेंगे, नगर यानी कि सिटी के बारे में, ठीक है, और बस, ठीक है। अगला है कि भारतीय ग्रामों की मुख्य विशेषताएं। तो ग्राम यानी कि गांव किसे कहते हैं और प्लस गांव की विशेषताएं, ये कॉमन क्वेश्चन, इसको ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन है कि जनजाति को परिभाषित कीजिए या फिर जनजाति को परिभाषित करते हैं उसकी विशेषताओं के बारे में बताइए। तो ये जैसे कि ओबीसी हो गया, अन्य पिछड़ा वर्ग हो गया, ठीक है, और दलित वर्ग हो गया, जनजाति के लोग हो गए, इनसे संबंधित क्वेश्चन पूछे जाएंगे, ठीक है, कि दलित वर्ग किसे कहते हैं और अन्य पिछड़ा वर्ग किसे कहते हैं, जनजाति परिभाषा दीजिए, ऐसे क्वेश्चन आएंगे, ठीक है। तो इन तीनों को बारे में जो बताया मैंने, इनको आपको ध्यान देना जरूरी है, ठीक है। तो बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। आ, अगला प्रश्न है, थोड़ा आपको क्लियर नहीं दिख रहा होगा लेकिन हम जूम कर दे रहे हैं। अगला क्वेश्चन कि भारत में जनजातीय पिछड़ेपन की समस्या का वर्णन कीजिए। यानी कि भारत में जो जनजाति का मतलब कि जो एकदम नीचे जाति वाले लोग हैं वो बहुत ही पिछड़े हैं, उनके पिछड़े होने के बहुत सारे कारण हैं। पहला तो अशिक्षित होना और दूसरा है कि सुविधाएं होते भी, सुविधाएं होते हुए भी उनको ना स्वीकार करना, उनको ना लेना, तो ये बहुत बड़ी समस्या है, ठीक है। तो पिछड़ेपन के बारे में यानी कि पिछड़ा जो पन है, जो पिछड़े हैं उनके पास खाने के पैसे नहीं हैं या फिर जिस दिन कमाते हैं उसी दिन खाते हैं, ऐसी समस्याएं हैं। तो बहुत सारी समस्याएं हैं, आप इसके बारे में लिखेंगे, बहुत ही टॉपिक इंपॉर्टेंट है, इसका उत्तर, उत्तर भी बाकायदा तैयार है, आपको मिल जाएगा अभी, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि बहिष्करण की अवधारणा क्या है। ये क्वेश्चन बहुत कम आता है, आप इसे इग्नोर कर दीजिएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, महत्वपूर्ण है कि भारत में महिलाओं की मुख्य समस्याएं क्या हैं। तो आज के कुछ सालों पहले देखा जाए तो महिलाओं की बहुत सारी समस्याएं थीं, लेकिन जैसे जैसे देश आगे बढ़ रहा है, जैसे जैसे डिजिटल इंडिया होते जा रहा, मतलब कि देश का विकास हो रहा है या फिर लोगों का विकास हो रहा है, समाज का विकास हो रहा है, ठीक है, हर क्षेत्र में महिलाओं काफ़ी ज़्यादा और काफ़ी हद तक टॉप पे जा रही हैं हर क्षेत्र में। तो हालांकि अभी भी बहुत सारे ग्रामीण एरिया, शहर एरिया और बहुत सारे एरिया ऐसे हैं जहाँ के समाज के शहर की जो महिलाएं हैं, जो लेडीज़ें हैं, उनके पास बहुत सारी समस्याएं हैं, उनके पास बहुत सारे बाउंडेशन हैं। तो उन बाउंडेशन के बारे में आपको लिखना। अगर आप लोग देख लीजिए आपके घर में ही अगर आप विलेज गांव से बिलोंग करते होंगे, हालांकि अब तक बहुत ज़्यादा सुधार आया है, लेकिन अभी भी जो पिछड़े वर्ग के लोग हैं वो यही चाहते हैं कि अगर लड़की लड़का दो घर में है तो सिर्फ और सिर्फ कहेंगे कि लड़की को दसवीं या फिर बारहवीं करा दो और जो लड़का है उसको बीए करा दो, एमए करा दो, ठीक है, बीएससी करा दो, बीसीए करा दो, बीटेक करा दो, ऐसी वाली समस्या। तो प्रमुख समस्या ये हो गई। और दूसरी एक और समस्या बता दे रहा हूँ, अगर लड़कियाँ हैं तो उनको बाउंडेशन किया जाएगा कि आप दूसरे शहर जाके पढ़ाई नहीं कर सकती, आप अपने ही गांव में, अपने ही जो कस्बे में स्कूल है उसमें पढ़िए, बाहर आप अगर हाई क्वालिफिकेशन के लिए दूसरे शहर नहीं जा सकती। अगर कुछ लाना है तो महिलाएं नहीं लेने जा सकती मार्केट से। तो ये बहुत सारी समस्याएं हैं, इनके बारे में आप विख्यात करके व्याख्या में लिख सकते हैं, महत्वपूर्ण टॉपिक है, ठीक है। ये क्वेश्चन मैं आपको जो बता रहा हूँ ये हवा हवा में मत लीजिएगा, ये रियल है, ये परीक्षा में आपके प्रश्न आएंगे, ठीक है, नोट कर लीजिएगा। अगला क्वेश्चन है कि सामाजिक परिवर्तन तथा सामाजिक रूपांतरण में अंतर बताइए। तो ये भी महत्वपूर्ण प्रश्न है, सामाजिक परिवर्तन से जुड़ा क्वेश्चन एक जरूर आएगा, ध्यान रखेंगे।
अगला क्वेश्चन है कि जाति और जातिवाद पर एक संक्षिप्त टिप्पणी लिखे। तो एक आधा क्वेश्चन हमेशा तो नहीं पूछा जाता, लेकिन ज़्यादातर परीक्षा में पूछा गया है, तो इसको भी आप लोग नोट कर लीजिए, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। उसके बाद हम आ जाएंगे खंड सा की ओर। यहाँ पर आपको दीर्घ उत्तर यानी कि विस्तृत उत्तर जिनको बोलते हैं वो क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। तो सेम टू सेम इसमें भी पूरी दिशा निर्देश दी गई, भैया कितने क्वेश्चन करना है, कितने शब्दों में आंसर लिखना है, उसके लिए कितने नंबर दिए जाएंगे, आपको पढ़ लेना है। उसके बाद आते हैं प्रश्न पे। पहला प्रश्न है दीर्घ उत्तरीय का कि भारत में ग्रामीण नगरीय संबंध की व्याख्या कीजिए, यानी कि जो ग्रामीण एरिया के लोग हैं प्लस जो शहर की जो लोग हैं या फिर शहर की जो फैसिलिटी है या सुविधाएं हैं और गांव की हैं, इन दोनों में आपको संबंध लिखना है कि किस प्रकार एक दूसरे से इनका रिलेशन है और किस प्रकार से लोग भिन्न हैं। इस तरह आप लोगों को संबंध उसमें लिखना है, ठीक है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हमेशा तो नहीं पूछा जाता लेकिन इंपॉर्टेंट है, आ सकता है। उसके बाद अगला क्वेश्चन है कि भारतीय समाज की विविधता में एकता का वर्णन कीजिए। तो ये भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, भारत समाज की विविधता से जुड़ा क्वेश्चन एक आएगा जरूर, ठीक है। उसके बाद मैंने बताया था दलित वर्ग से जुड़ा क्वेश्चन आएगा, देख लीजिए दलित वर्ग से जुड़ा क्वेश्चन आ गया। दलित वर्ग से क्या तात्पर्य है, भारत में दलितों की वर्तमान समस्याओं की व्याख्या कीजिए। तो भारत में दलितों की समस्या करंट समय में, प्रेजेंट समय में बहुत सारी हैं। तो एक एक बाकायदा मैंने इसका उत्तर तैयार किया है जो कि आपको मिल ही जाएगा, ठीक है। महत्वपूर्ण प्रश्न है, हमेशा आने वाला प्रश्न है, आज तक ऐसी कोई परीक्षा छूटी नहीं इसमें प्रश्न आया हो, हमेशा पूछा जाता है, वो चाहे जो भी जो भी यूनिवर्सिटी हो, ठीक है, सभी में पूछा जाता है। तो ये हाई लेवल क्वेश्चन को जरूर नोट कर लीजिए। उसके बाद बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि जनसंख्या विस्फोटक क्या है, यानी कि जनसंख्या विस्फोटक क्या है, भारत में जनसंख्या विस्फोटक के कारणों एवं परिणामों की व्याख्या कीजिए, या फिर भारत में बढ़ते जनसंख्या को रोकने के उपाय बताइए, ठीक है। भारत में जनसंख्या विस्फोटक के बारे में बताइए और जनसंख्या जो वृद्धि हो रही है इसके समस्या क्या है, इसका मूल कारण क्या है, इसको निवारण करने के उपाय बताइए। तो इस तरह जनसंख्या से जुड़े एक दो प्रश्न परीक्षा में आपके पक्का आएंगे ही आएंगे। वो जनसंख्या विस्फोट से हो सकता है, जनसंख्या वृद्धि से हो सकता है, बढ़ती जनसंख्या को रोकने का उपाय बताइए, ऐसा क्वेश्चन हो सकता है। तो पक्का है प्रश्न फंसेगा फंसेगा, ठीक है। तो ये हाई लेवल का क्वेश्चन हमेशा पूछे जाने वाला क्वेश्चन, तो इसको नोट जरूर कर लीजिएगा, ठीक है। तो यहाँ पर समाप्त होता है पूरा का पूरा मॉडल पेपर, क्वेश्चन पेपर। तो आपकी परीक्षा में जो जो मैंने आपको बताया कि ये जरूर आएंगे तो ये आपको जरूर देखने को मिलेंगे। हालांकि इन प्रश्नों के अलावा अन्य भी कुछ क्वेश्चन हैं जो आपकी परीक्षा में देखने को मिलेंगे, तो इन सभी का उत्तर तो मैंने तैयारी कर लिया है, बाकी अन्य भी बहुत सारे महत्वपूर्ण हैं प्रश्न हैं और उसके उत्तर हैं जो कि मैंने आप लोगों के लिए तैयार किए हैं। तो सिंपल सा आपको कुछ नहीं करना है, इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाना है, वहाँ पर व्हाट्सअप और Telegram का लिंक दिया गया है, तो दोनों पे आप लोग ज्वाइन हो सकते हैं, ठीक है। लेकिन व्हाट्सएप पे ज्वाइन होंगे जब ग्रुप आपको मिलेगा, ठीक है, तो ग्रुप से आप ज्वाइन हो जाएंगे। उसके बाद आपको, आप ग्रुप पे जब ज्वाइन होंगे तो ग्रुप पे आप मैसेज नहीं कर सकते, उस पर नीचे लिखा होगा एडमिन सेंड ओनली, तो आप जैसे एडमिन में क्लिक करेंगे ना तो एडमिन हमारा व्हाट्सअप आ जाएगा, ठीक है। जैसे एडमिन पे क्लिक करेंगे तो हमारा नंबर यानी कि हमारे व्हाट्सअप चैटिंग खुल के आ जाएगी, आप हम वहाँ पर चैट कर सकते हैं, ठीक है। हमारा नंबर खुल के आएगा तो वहाँ पर आप लिख दीजिएगा कि सर हमें B A second semester sociology यानी कि समाजशास्त्र की महासंग्राम पीडीएफ दे दीजिए। तो जैसे आप इतना बोलेंगे हम आपको तुरंत के तुरंत महासंग्राम पीडीएफ सेंड कर देंगे। तो आप उसमें इन सभी प्रश्नों के उत्तर पाएंगे, प्लस इन प्रश्नों के अलावा अन्य भी बहुत सारे महत्वपूर्ण प्रश्न हैं उनके भी उत्तर पाएंगे। तो इस प्रकार आप अपने एग्जाम की तैयारी कर लीजिएगा, ठीक है। तो आप इस प्रकार पीडीएफ ले सकते हैं। और बाकी ये आपका अपना ही चैनल success2u है, तो अभी के अभी सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आपको, सॉरी ये आपका अपना ही चैनल है, ठीक है, success2u का दूसरा चैनल है, तो इसको भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा क्योंकि आपको यहाँ पर सारी वीडियो मिलती रहेंगी। और कोई क्वेश्चन ज़रूर पूछें, और बाकी आपको हर सब्जेक्ट का अगर कोई भी वीडियो चाहिए तो कमेंट में ज़रूर बताएं, हम आपको हर सब्जेक्ट की वीडियो बना के दे देंगे, वही महासंग्राम वाली जिसमें से क्वेश्चन आएंगे। बाकी मिलते हैं एक और नए वीडियो में। जय हिंद।